इन कमजोरियों को दूर करना ही होगा, वरना श्रीलंका से T-20 सीरीज हार सकता है भारत। भारतीय कप्तान हार्दिक पांड्या ने नहीं सुधारी ये गलती तो सीरीज हारना तय। आखिरी T-20 मुकाबले के लिए कोच राहुल द्रविड़ ने तैयार किया मास्टर प्लान। जानिए कैसी होगी टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन, किस खिलाड़ी को किया गया बाहर। भारत और श्रीलंका के बीच खेली जा रही तीन मैचों की T-20 सीरीज के शुरुआती दो मुकाबलों का परिणाम देखने के बाद इतना तो तय है कि आखिरी T-20 मुकाबला भी जोरदार होगा। भारतीय खिलाड़ियों को श्रीलंका को हल्के में नहीं लेना चाहिए। दो मैचों के परिणाम से ये बात तो तय है कि आखिरी मुकाबला काफी धमाकेदार होने वाला है। हार्दिक पांड्या को T-20 सीरीज की जीत की लय को बरकरार रखने के लिए पिछले मुकाबलों में की गई गलतियों को सुधारना होगा, नहीं तो टीम इंडिया श्रीलंका के खिलाफ खेले जा रहे तीन दिवसीय T-20 सीरीज से हाथ धो बैठेगी। श्रीलंका की आर्थिक स्थिति भले ही कमजोर है, लेकिन श्रीलंका की टीम बल्ले से कहीं से भी कमजोर नजर नहीं आ रही। दूसरे T-20 मुकाबले में श्रीलंका के बल्लेबाजों ने 200 रन से अधिक का स्कोर खड़ा किया, जिसका पीछा करते हुए टीम इंडिया 16 रनों से मैच हार गई थी। इस बात से साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंडिया के लिए राह आसान नहीं होने वाला। कप्तान हार्दिक पांड्या को सूझबूझ के साथ मैदान में उतरना होगा, संयम के साथ कप्तानी पारी खेलनी होगी। भारत को अगर सीरीज पर कब्जा करना है तो उसके तेज गेंदबाजों और ऊपरी बल्लेबाजों को बेहतरीन प्रदर्शन करना होगा। युवा तेज गेंदबाजों उमरान मलिक और शिवम मावी की खराब लाइन और लेंथ का श्रीलंकाई बल्लेबाजों ने दूसरे T-20 में बखूबी फायदा उठाया। सबसे ज्यादा निराश चोट से उबरकर टीम में लौटे तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह ने किया। वो अपने पहले ही ओवर में लगातार तीन बार क्रीज से बाहर रहे और T-20 मुकाबले में नो बॉल की हैट्रिक लगाने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बन गए। बल्लेबाजी में टॉप ऑर्डर का खराब प्रदर्शन दूसरे T-20 मैच में भी जारी रहा। सीरीज से डेब्यू करने वाले शुभमन गिल लगातार दूसरी बार असफल रहे। राहुल त्रिपाठी का भी यही हाल रहा और दूसरे T-20 में डेब्यू करने का जो मौका मिला उसका वो फायदा नहीं उठा सके। हालाँकि मिडिल ऑर्डर में सूर्य कुमार यादव एक बार फिर से प्रभावी रहे। अक्षर पटेल भी ऑलराउंडर की अपनी भूमिका बखूबी निभा रहे हैं। दूसरे T-20 में उन्होंने आतिशी बल्लेबाजी कर जता दिया कि वो रविंद्र जाडेजा की कमी को पूरा करने के लिए तैयार है। आज निर्णायक मुकाबले में टीम में किसी बदलाव की संभावना कम है। हेड कोच राहुल द्रविड़ कह चुके हैं कि बहुत ज्यादा बदलाव उन्हें पसंद नहीं। उधर मौजूदा एशियन चैंपियन टीम श्रीलंका ने शानदार वापसी करके भारत के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। उसे हालाँकि मिडिल ऑर्डर से बेहतरीन प्रदर्शन की उम्मीद होगी। उसके लिए कप्तान दासुन शनाका की लय अहम साबित होगी। भारत की ICC T ranking number one है, श्रीलंका आठवें पायदान पर है। दोनों टीम के बीच अब तक कुल अट्ठाईस T-20 इंटरनेशनल मुकाबले खेले गए, जिसमें भारत ने अट्ठारह जीते हैं। श्रीलंका ने नौ मुकाबलों में बाजी मारी है। एक मैच बेनतीजा रहा। सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन के पिच बल्लेबाजों के लिए माकूल रही है। दूसरे T-20 की तरह यहां भी रनों की बारिश देखने को मिल सकती है। यहां खेले गए अभी तक चार T-20 इंटरनेशनल मुकाबलों में दो में पहले और दो में बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। मैच के दौरान औसत तापमान 17 डिग्री सेल्सियस रहेगा। बल्ले से जो कमाल कप्तान हार्दिक पांड्या और शुभमन गिल जैसे बल्लेबाजों को करना चाहिए, वो काम गेंदबाज कर रहे हैं। अक्षर पटेल ने जिस तरीके से दूसरे T-20 मुकाबले में पारी खेली, वो वाकई काबिल तारीफ है। किसी भी गेंदबाज से इतनी अच्छी बल्लेबाजी की उम्मीद नहीं की जा सकती। यहां तक कि अक्षर पटेल की बल्लेबाजी के आगे विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव भी फीके पड़ गए। मैच भले ही टीम इंडिया हार गई, लेकिन अक्षर पटेल ने दूसरे T-20 मुकाबले में दिल जीत लिया। खुद सूर्य कुमार यादव भी अक्षर पटेल की बल्लेबाजी के मुरीद हो गए। अब अगर ऐसे में कप्तान हार्दिक पांड्या गेंदबाजों से बल्लेबाजी की उम्मीद करेंगे तो बल्लेबाजों को क्या पार्टी करने के लिए टीम इंडिया में शामिल किया गया है? हार्दिक पांड्या अगर ये मुकाबला जीतना चाहते हैं तो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी पर भी फोकस करना होगा। गेंदबाजों को किस तरह से मैच में इस्तेमाल करना है, इस पर भी विशेष ध्यान देना होगा।